दोस्तों जहित मैं राहुल वर्दन स्वागत करता हूँ आपका देखे कुछ डॉकुमेंट्स ऐसा होता है ना ससीडी में जो आपको अनिवारे रूप से देना ही है ठीक है जैसे डॉमिसाई आपको पता होगा कि ससीडी से जो भरती होती है वो बाकियों भरती के तुला में अलग होता है फो इस मामले में कि जितना, मतलब, population होता है जितना आबाधी जिस state को होता है, ठीक है लगबग उसी के आधार पे ये जो भरती जो घरती है वो उस state से उतने ही ratio में भरती होता है इसलिए क्या होता है domicile इसमें 100% लोगों को चाहिए होता है चाहिए आप जहां से भी हो domicile का मतलब मेरा मतलब permanent residential certificate से भी है अभी हाल में ये भाई है आप देख सकते हो स्क्रीन पे लिखा है भाई है मेरे गाउं पे कुछ लड़के थे जो गाउं के लड़के हैं जो दूसरे state से भरती हो गए थे अभी training center से उनको वापस भेज दिया है मैंने पहले भी कहा था कि हमारे समय में ऐसा हुआ था कि जब हम training center में थे पूरे साल चले गए P.O.P के समय में को पता होगा P.O.P जो होता है वो last में होता है लगबग 10 मेहने के training के बाद total 11 मेहने के training में 10 मेहने के बाद एक मेहने P.O.P practice होता है ठीक है उस वक दस्वे महीने ठीक है P.O.P practice होता है जिसमें passing out parade बोलते उसमें वो घर गए अब सोच सकते हो कि एक साल training के बाद कर गए ठीक है एक हालिया दूसरा एक बाई है वो कह रहा है सर मेरे कुछ रुपे 12,000 रुपे SSGD Adder State Document के लिए ले लिया है वैं फस गया हूँ अभी क्या करूँ तो देखो मैं तो इसमें कुछ मदद कर नहीं सकता हूँ बस ये है कि आपके वज़ा से और लोग ना ऐसे जहांसे में आए ये आपके लिए मतलब अच्छा होगा मतलब आप इस चैनल के लिए अच्छा किए कि आप ऐसे कमेंट करके लोगों को अवेर कर रहे हूँ ठीक है तो डूमी साइल आपको 100% चाहिए ठीक है आज इतना ही वीडियो पसंद आया तो हमारे साथ जोड़े रहने के लिए चैनल को जरूर सब्स्क्राइब करेएगा जैए